किसान भाईयों पिछले वीडियो में मैंने आप से सर्चा की थी धान में एक बिमारी बॉनेपन की जो आई है उसके बारे में विस्तार में मैंने आपको बताया था हमारी टीम के वैज्यानिकों ने उन पौधों को लिया करके प्रयोकशाला में विस्तार में अधेन किया है और अलग-अलग विधियों से अधेन करने के बाद यह पता चला है कि बौनिपन का मुख्य कारण एक विशानु है जिसको हम फिजी वाइरस के नाम से जानते हैं इसको हम सदर्न राइस ब्लैक इस्ट्रिक ड्वार्प वाइरस भी कहते हैं और यह विशानु जो है वाइट बैक प्लांट हापर यानि कि WBPH जो फुद का होता है भूरे रंग का जिसके पीट पे सफेद धब्बे होते हैं उसके द्वारा बिमार पौधों से स्वस्त पौधों में फलाय जाता है जब यह कीडा विमार पौधों के उपर बैठ करके तनों से उसका रश्चूशता है तो उसके साथ ही विशानु कीडे के साथ जब वो स्वस्त पौधे पे जाता है और वहाँ पर रश्चूशने का प्रयास करता है तने से तो विशानु एक पौधे से दूसरे पौधे में जाते हैं विमारी के नियंतरण के लिए इसलिए अवश्यक हो जाता है कि हम WBPH का नियंतरण समय से करें जवहीं आपको इसका लक्षण कहीं भी दिखता है या तो आपके ट्यूब वेल के बल्व के ऊपर छोटे-छोटे किड़ी दिखाई देते हैं या पौदे के तनी के नि प्रोशीन है, टोकेन है, पैक्सालोन है ये दवाएं हैं इन में से कोई भी दवा लेकर किसा शिर्काव करके किड़े का नियंतरण करें जब कीरा नियंतरित होगा तो फिर बिमारी फैलेगी नहीं हम लोग ने यह भी पता लगाया है कि जो रोग रसित पौदे थे उनके द अगली पीड़ी में इस विशाणू के जाने के समभवना नहीं है या बीज से बीज जनित विशाणू रोग नहीं है आप इसलिए चिंता ना करें लेकिन WBPH का नियंतरण जरूर करें उमीद है कि आप इस बात का ध्यान रखेंगे तो आप अपनी फसल में होने वाले नु कर डत करोफे दो आप इस बात का रखेंगा नहीं है कि अाहीं है कि आपकषो है रखेंगा 25 विते वि排